लेखा सास्तर कक्सावारा अध्याच है कमपनी के वीतिय वीवरण एक परिचय नमस्कार मित्रों में रामावतार कुमावत बटू का आपका श्वागत करता हूँ मैं एक शोयपाठी विद्यार थी हूँ मैं इस परकार पढ़ता हूँ जिससे मुझे सत्तर परती सच्चे अधिक याद हो जाता है धन्यवाद प्राश्ण एक वीतिय वीवरण क्या है उत्तर लेखा वर्स के अंत में व्यवसाय की लाब दायकता एम वीतिय इस्थिति को परकट करने वाला वीवरणों को वीतिय वीवरण कहते है प्राश्ण दो वीतिय लेखा कन कार्य की अंतिन उत्पाद क्या है उत्तर वीतिय लेखा कन कार्य की अंतिन उत्पाद वीतिय वीवरण है प्राश्ण तीन किसी सहस्ता की वितिये सूसनाओं को संचिप्त रूप में प्रस्तूत कौन करते हैं उत्तर वितिये विवरण प्रस्तूत करते हैं प्रशन चार वितिये विवरण से क्या आ साय है उत्तर वितिये विवरण से आ साय है एसे विवरण से है जो लेखा अवदी की समापती पर वेवशाई की वित्य इस्तिती एवं वेवशाई कारियों के परिणाम को परकट करता है प्रश्ण पाँच जान एन मायर के अनुशार वित्य विवरण जैसा सब्द किसलिए परियुक्त किया जाता है उत्तर जोन एन मायर के अनुशार वित्य विवरण सब्द जैसा की आधुनिक वेवशाई में परियुक्त किया जाता है जो दो विवरण जिनकों की लेखपाल व्यवशाई के लिए निश्चित अवदी के अंत में तयार करता है के लिए परियुक्त होते हैं ये विवरण चिठा या वित्य इस्तिती का विवरण और आई विवरण या लावा अनी विवरण है प्रश्न 6. कंपनी अदिनियम 2013 की दारा 240 के अनुसार वित्य विवरण में कीने सामिल किया जाता है उत्तर एक, वीतिये वर्ष के अंत में इस्तिती वीवरण, दो, वीतिये वर्ष के लिए लावानी वीवरण, तीन, वीतिये वर्ष के लिए रोकड़ परवा वीवरण, चार, यदू लागू हो तो समता में परिवर्थनों का वीवरण, और पांच स्वेस्टिक रण नोट, के साथ रोकर परवा है वीवरण बनाने से मुक्त रखा गया है उत्तर एक वेक्ति कंपनी लगु कंपनी निश्क्रिये या गुप्त कंपनी को अपने वीतिय वीवरणों के साथ रोकर परवा वीवरण बनाने से मुक्त रखा गया है प्रश्ण आठ वीतिय वर्स किशे कहा ज काता है उत्तर कंपनी अधिनियम दोजार तेरा की दारा दो इकतालिस के अनुसार कंपनी या निगमित सैंस्ता की द्रिष्टी से परतेग वर्ष 31 मार्च को समाप्त होने वाली आवदी को वीतिय वर्ष का आ जाता है पर्शन नो कंपनी अधिनियम दोजार तेरा की दारा एक सो गुंतिस एक के अनुसार कंपनी के वीतिय विवर्णों एं कंपनी की वीतिय इस्थिति का किस प्रारूप में होना चाहिए उत्तर एक सहीं एं उचित चित्र प्रस्तूत करना चाहिए दो दारा एक सो तेतिस के अनुसार लेंखांकन पर्मापों का पालन करना चाहिए, तीन, ये अनुसुची, थर्ड के में दिये गए निर्धारित प्रारूप में होने चाहिए, प्रस्न दस, वित्य विवरोणों की विशेशता एक कौन-कौन सी है, उत्तर, वित्य विवरोणों में, सुच्छनाओं को मोद्रिक रूप में प्रस्थूत किया जाता है दो वित्य विवरण एत्यासिक परपत्र कहलाते हैं क्योंकि ये पिछली आउदी से समंदित होते हैं तीन वित्य विवरण सेंस्ता की लाब परदता को लाब आने विवरण के माद्यम से तथा वित्य इस्थिति को चिठ्था विवरण के माद्यम से प्रस्तूत करते हैं चार वित्य विवर्ण सूचनाओं के परियोग करताओं को अनेक परकार की सूचनाई उपलब्द कराते हैं प्रस्न ग्यारा संचेप में वित्य विवर्ण का उद्देश्य क्या है उत्तर वित्य विवर्णों के निम्न उद्देश्य हैं एक व्यावशाइक संस्ता क वित्य इस्थति को सम्मंदित आवश्यक सूचने उपलब्द करवाना। 2. व्यावशाइक संस्ता की लाब दायकता से सम्मंदित आवश्यक सूचने प्रस्तूत करना। 3. वीतिय विवरणों में रूची रखने वाले विभिन वर्गों को प्रियाप्त एम वानचित सूचनाई उपलब्द करवाना 4. बावी निर्णों के लिए आधार प्रस्तूत करना 5. व्यवसाय की वीतिय इस्थती एम लावानी का सही एम उचित-चित्र प्रस्तूत करना 6. सहस्ता द्वारा सामाजिक वातावरण को उन्नत करने एतु किये गए कारियों की जानकारी उपलब्द कराना प्रश्न 12. वीतिय विवरण के से इस्तरोत होते हैं उत्तर वीतिय विवरण एसे इस्तरोत होते हैं जो इनके उप्योग करताओं को विविन परकार की सूचनाएं उपलब्द कराते हैं प्रश्न 13. वीतिय सूचनाओं को उप्योग करने वाले कौन से वर्ग हैं उत्तर अंसदारी, लेंदार, रिनदाता, परबंदक, करमचारी, सरकार, बेंक, एम, वीतिय सेंस्तान, कर अधिकारी, अनुसांदान करता, आधि अनेक परकार के निर्णेयों के लिए इन सूचनाओं को उप्योग करते हैं प्रश्न चोदा, वीतिय विवर्णों का मुख्य उद्देश्य क्या है, उत्तर सेंस्ता की वीतिय इस्थती, निश्पादन दधार, रोकड़ परवा के बारे में सूचना देना है, ताकि विविवेन उप्योग करता, आर्थिक निर्णें ले सकें प्रश्न पंद्रा, वार्शी खाते किसे कहते हैं, उत्तर, परतेक वर्ष के अंत में कम्पनी दुवारा इस्थती विवर्ण एम लाव आनी विवर्ण तेयार किये जाते हैं, जिने वार्शी खाता कहते हैं प्रश्न सोला, कम्पनी के आधार भूत विवर्ण कौन सी अनुसूची में दिये गये हैं, उत्तर, कम्पनी के आधार भूत विवर्ण लाव आनी विवर्ण एम इस्थिती विवर्ण कम्पनी अधिनियम 2013 की अनुसूची थड में दिये गये हैं प्रस्ण सत्रा कम्पनी अधिनियम की अनुसुची थर्ड के प्रारूप क्या है उत्तर एक अनुसुची थर्ड के प्रारूप भाग एक में इस्थति विवरन का प्रारूप दिया गया है भाग सेकिंड में लावानी विवरन का प्रारूप दिया गया है इसके साथ ही इसको तयार करने तु विविन निर्देश भी दिये गये हैं। प्रसन 18 कमपनी का चिठा किस्ति विवराण संपति हैं। उत्तर, चालू संपती, संचालन चक्र, दो चालू दाईत्व, चार व्यापारिक प्रापेताईं, पांच व्यापारिक देताईं, और छे लेखांगन की टीपणी, प्रश्न गुन्नीश, चालू संपती किसे कहते हैं, उत्तर, निम्न में से एक कसोटी को पूरा करने वाली ही चालू संपती कहलाती है, ए, इसके कमपनी का सामाने संचालन चक्र में वसूल होने की संभावना है, और ये विक्रे का उप्योग करने के लिए हो, ये मुख्यते व्यापार करने के लिए रखी गई है, सी, इसके विवरण तयार होने की तिथी के दो माहे के अंदर वसूल होने की संभावना है, से सभी संपतियों को गेर चालू संपती मोना जाएगा, प्रश्ण 20, संचालन चक्र किसे कहते हैं, उत्तर, संचालन चक्र वे समाय अवदी है, जो किसी संपती को करे करने और उसके नगद अथवा, नगद तुल्यों में परिवर्तन होने के बीच की अवदी है, जब संचालन चक्र की अवदी को मापा नहीं जा सकता है तो ये अवदी 12 माह की मानली जाती है प्रश्ण 21 चालू दाइत्व क्या है? उत्तर निम्न में से एक कसोटी को पूरा करने वाले दाइत्व को ही चालू दाइत्व माना जाता है कसोटी एक इसके कमपनी के सामाने संचालन चक्र की अवदी में भुगतान की संभावना है दो ये मूलते व्यापार करने के उद्देश से रखा गया है तीन इसके विवरण तयार करने की तिथी के बारह माह के अंदर भुगतान किये जाने की संभावना है से सभी दायत्वों को गेर चालू दायत्वें माना जाएगा प्रश्न बाईश व्यापारिक प्रापेताएं क्या है उत्तर व्यवशाई की सामाने व्यवशाई किरियाओं के अंतरगत माल के विक्रय अथा सेवाएं करने के समंद में दे राशी से व्यापारिक प्राप्यों में विविद लेंदार एम प्राप्य बिलों को सामिल किया जाता है प्रस्ण 23 व्यापारिक देटाएं क्या है उत्तर व्यापारिक देटाएं की सामाने व्यापारिक किरियाओं के अंतरगत माल के क्रिये अथ्वा सेवाएं प्राप्त करने के लिए देव राशी से सम्मंदित होती है व्यापारिक देवताओं में विविद लेंदान और देव बिलों को सामिल किया जाता है प्रश्ण 24 लेखांगन की टीपनी किसे कहते हैं उत्तर इस्तिती वीवरण में दी गई मदों को स्वस्टी करण के लिए पहले अनुसुची सब्द का परियोग किया जाता था अब लेखांगन की टीपनी सब्द का परियोग किया जाता है धन्यवाद